नमस्कार Career Adda channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम धर्म और आप देख रहे हो मेरा चैनल Career Adda. जो फर्स्ट टाइम चैनल पे है सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। आज के video में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे कि अनअकैडमी गेट की एक और एक्साइटिंग टेस्ट सीरीज लेकर के आ गया है और इस टेस्ट सीरीज में आपको 65 क्वेश्चन दिए जाएंगे और 180 मिनट का जो प्रॉपर गेट का टाइम होता है उसके अकॉर्डिंग आपको इस टेस्ट सीरीज को सॉल्व करना है। और ये जो टेस्ट सीरीज है वो अनअकैडमी के जो टॉप एजुकेटर, इंडिया के जो टॉप एजुकेटर है उनके द्वारा बनाई गई टेस्ट सीरीज है। तो ऑब्वियसली ये टेस्ट सीरीज आपके गेट के प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा बूस्टर साबित होने वाला है। और ये जो टेस्ट सीरीज जो है वो नाइन्थ जैन को हो रही है, दो पार्ट में, एक इलेवन ए एम और दूसरा थ्री पी एम का। इसमें जो ब्रांच है उसमें है mechanical engineering, electrical engineering, electronics engineering, computer science, information technology और इसमें chemical engineering और ये टोटल ब्रांचें हैं आप सब लोगों के लिए। तो जाइए, डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, क्लिक करके एनरोल कर लीजिए ताकि आप इस टेस्ट को दे पाएं। और जो लोग इस टेस्ट को अनलॉक करना चाहते हैं वो लोग जो मेरा कोड है Career Adda उसको यूज करके इस टेस्ट को आप अनलॉक कर सकते हैं। गेट का जो टेस्ट सीरीज होने वाला है नाइन्थ जैन को। आज के video में हम कमाल के टॉपिक पे बात करेंगे कि chemical engineering scope in India. जब हम chemical engineering की बात करते हैं तो बहुत सारे लोगों के माइंडसेट में आता है कि chemical engineering नहीं ठीक है, एवरेज है, किसी तरह से है, इस तरह से लोगों के माइंडसेट में आता है और लोग सोचते हैं chemical engineering जो है बस ऐसे ही ब्रांच है। लेकिन अगर आप इंजीनियरिंग करने जा रहे हो, चाहे आईआईटी से हो, चाहे एनआईटी से हो, चाहे स्टेट लेवल की इंजीनियरिंग हो, चाहे पॉलिटेक्निक कर रहे हो, आज भी chemical engineering का स्कोप है। ऑल दो आप कहोगे वैकेंसीज की बात करोगे तो chemical engineering की मैं बात कर दूं तो इंडिया में सारे कॉलेजों में chemical engineering की वैकेंसी नहीं है। एक चीज आपको सबसे बड़ा माइंडसेट में रखना चाहिए। तो chemical engineering की वैकेंसी जब हर कॉलेज में नहीं होगा तो ऑब्वियसली जो नंबर आप पास आउट होंगे वो कम होंगे और अगर इसकी डिमांड है तो ऑब्वियसली जॉब लगेगी। और सबसे ज्यादा डिमांडिंग ब्रांच अगर केमिकल से आपने कर लिया ना तो समझ लो कि आपका करियर नेक्स्ट लेवल पे चला जा सकता है, लेकिन सही से आपने किया है। आपको डायरेक्शन पता होना चाहिए कि केमिकल करने के बाद मुझे पीएसयू में जाना है, केमिकल करने के बाद मुझे प्लांट में जाना है, या केमिकल्स की फैक्ट्रीज में जाना है, या फिर किसी मैन्युफैक्चरिंग, प्राइवेट मैन्युफैक्चरिंग संस्था में जॉब करना है, या लैब में जॉब करना है। ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको करियर किस डायरेक्शन में लेके जाना पड़ेगा। पीएसयू में जो पब्लिक सेक्टर के एनटीपीसी, बीएचईएल, गेल, सेल, इन सब में भी अच्छा खासा स्कोप है। प्राइवेट इंडस्ट्री जो भी केमिकल मैन्युफैक्चरिंग होती है, फार्मास्यूटिकल की कंपनीज में भी केमिकल इंजीनियर्स की जरूरत होती है क्योंकि वहां पे भी चीजें बहुत ज्यादा यूटिलाइज होते हैं केमिकल इंजीनियर्स। तो ओवरऑल इंडिया में स्कोप है केमिकल इंजीनियर्स का। अगर हम अपने माइंडसेट से हटा देना कि chemical engineering का स्कोप नहीं है तो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा इंडिया में स्कोप है, लेकिन आपको उसी अकॉर्डिंग वर्क करना पड़ेगा एज ए केमिकल इंजीनियर। क्योंकि अगर मैं बात करूं, मेरे एक फ्रेंड थे जिन्होंने बीएचयू से, तब IT BHU हुआ करता था, जिन्होंने chemical engineering किया था। आज इंडिया में ही उनकी जो प्राइवेट किसी संस्था में है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता हूं, बट हाँ किसी संस्था में है जहां पे उनकी पैकेज लगभग दस साल बाद पच्चीस लाख की पैकेज है उनकी, ट्वेंटी फाइव लाख की। तो ऑब्वियसली स्कोप है तभी ना उनको पैकेज मिल रही है, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट में है वो। तो आपको ये चीजें समझना पड़ेगा क्लियर कट में कि अगर आप पॉलिटेक्निक कर रहे हो या बीटेक कर रहे हो तो chemical engineering से कर रहे हो तो किस डायरेक्शन में जाना है। बहुत सारी कंपनियां कैंपस प्लेसमेंट के लिए भी chemical engineering में फील्ड में आती है और आप लोगों को सही डायरेक्शन और सही नॉलेज की जरूरत है। जब तक आप सही डायरेक्शन में सही नॉलेज नहीं पकड़ोगे तब कैसे chemical engineering में आपको जॉब मिलेगी। तो बस ये video मैंने इसीलिए बनाया ताकि आप लोगों को पता चल सके chemical engineering का भी स्कोप है। मैं सारी ब्रांचों में बनाता रहता हूं तो बहुत सारे लोग आके कमेंट करते हैं कि सर chemical engineering पे नहीं बनाया आपने एक भी वीडियो। तो मैंने कहा क्यों ना chemical engineering पे भी बनाया जाए। अगर फैकल्टी भी बनना है आप यूनिवर्सिटीज में तो भी chemical engineering के अच्छे खासे फैकल्टी आप एमटेक करके बन सकते हो। प्राइवेट यूनिवर्सिटी, डीम्ड यूनिवर्सिटी में भी जा सकते हो, वहां पे भी आप टीचिंग में अच्छा खासा करियर बना सकते हो। प्राइवेट इंडस्ट्री, गवर्नमेंट इंडस्ट्री हर जगह है, लेकिन आपको उसके अकॉर्डिंग अपग्रेड करना पड़ेगा। जब तक आप अपग्रेड नहीं करोगे तब तक आपको जॉब नहीं मिलेगी chemical engineering फील्ड में। होप गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Telegram पे है तो Career Adda को Telegram पे जरूर सब्सक्राइब करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। Thank you.